अपने बेहन के घर हम अपने माई के से भी चले आए क्योंकि वहाँ मेडिया भाई लोग जाकर मुझे इतना परसान कर दिये थे कि मुझे वहाँ से भी आना पड़ गया तो दोस्तों हमें ही कहना चाते हैं कि मुझे छोड़ दीजिए मेरा जिंदिगी तो ऐसे भी जहन्ड हो पूरी तरह से दोस्तों मेरा इंटर्विव आप लोग मत ही लीजिए तो ही मुझे अच्छा है और हमें कहना चाते हैं दीदी आ गई थी मेरी इसलिए मैं बंद कर दी थी कैमरा तो दोस्तों आप लोग से ही कहना चाते हैं कि आज मैं अपने सस्वाल जा रही हूं मैं सुब चाहे काटें मुझे जीने मरने का मेरा कोई मुझे वो नहीं है अब मैं जा रही हूं और चाहे वो मार डालेंगे चाहे कुछ भी करेंगे चाहे किसी को भी दे दें मुझे कुछ भी करें क्या करें क्या ना करें मुझे इससे कोई फरक नहीं पता मैं जा रही हूं अपने सस मैं की हूँ तो मुझे वहाँ कोई रोक नहीं सकता है वहाँ जाने से वहाँ रहने से तो मैं अपने सस्रुआ लाज जा रही हूँ दोस्तों तो यही कहना चाहते हूं हमारे मेडिया भाई जितने भी हो आप लोग मुझसे इंटर्व्यू ना ले क्योंकि हम किसी को इंटर्व काम करें कुछ भी करें मुझे उससे कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि मुझे गर्व है कि हाँ आज सब कुछ हम किये हैं मुझे इस बात का हूँ है लोग कहते हैं ना कि मालती यह बन गई यह बन गई तो मुझे इसका कोई फरक नहीं पड़ता अगर मारेंगे पीटेंगे मुझे दुबारा फिर से तो उसके जिमेदार आप लोग ही होंगे क्योंकि आप लोगोंने मझे कॉमेंट करके बताए मालती अपने ससुराल जाओ तो ठीक है मैं जारी है अपने ससुराल लेकिन मुझे कुछ होता है है तो इसका जिम्मेदार कौन होगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएंगा क्योंकि अब वनी के लिए जा रहे हैं और मेरे तरफ एकदम छोट अविडियो में मालती के साथ काम नहीं करें तो ना करो जी हम को इस चीज का कोई फरक नहीं पड़ता है आप करो मेरे साथ ना करो हम तो चाहते थे कि हम सोसल मेडिया से हट जाएं लेकिन तो जो हम सोसल मेडिया से सुरू से ही हो गए तो इस टाइम हटेंगे तो मुझे बहुत तकलीफ होगा तो इसलिए दोस्तों हम उनको बोल दी है कि तुम अपना देखो आप हमको आप से कोई मतलब नहीं है आपका पैसा भी नहीं चाहि जाएगा घर खाना बने रहेगा तो खालिजीएगा प्यार से चले जाएगा मुझे आप से कोई दिकत नहीं है आप कुछभी करो मेरे तरफ से आप छोट हैं qri톡 मेरा दो चैनल है एक मालती चोहन फन सब्सक्राइब दो चैनल है आप लोग इसको जरूर सब्सक्राइब कर लिजिएगा मेरा डेली इस पर ब्लॉग वीडियो सौट वीडियो हमीसा आएगा तो आप लोग से छोटी सी रिक्वेश्ट है कि आप लोग इतना सपोर्ट करिए कि हां मालती चाहान को किसी का जरूरत ना पड़े कभी कि उसके जिंदगी में कमी कम हैसूस ना हो कि उसका पती किसी और के साथ काम कर रहा है मुझे कोई फरक ने पड़ेगा आप खुस रहो यार जिंदगी मेरी दुआ है आप किसी के साथ खुस रहो मुझे नहीं दिक्कत है क्योंकि हमने गल्ती किया है इसलिए आज हमको जुक पढ़ रहा है जो गलती किया रहता है कोई बात नहीं भगवान उपर वाला सब देखता है किसकी गलती है किसकी गलती नहीं है उपर वाला सब देखता है हम उपर वाले के उपर वरोसा करते हैं कि उपर वाला क्या करता है क्या नहीं करता है भगवान के मर्जी है जिसके दिल म कावा हम बूजा था है हम ते भगवान के सब सब पर है भगवान निया तू करिया इंसाफ के देवता तू हमरों साथे इंसाफ करिया दुनिया के साथे करिया हमरों साथे करिया दुनिया भगवान कहते है ना कि पाप का घड़ा जब भर जाता है ना तुसको फोटने में समय नहीं लगता है, इसलिए कह रहे हैं कि मुझे किसी का कोई जरूरत नहीं है, हम अपने जिन्दगे खुद से मेरा एक बेटा है, हम अपने बेटे के लिए भी खर्चा ना दे, हम किसी से कभी औरहन नहीं देंगे, कि हमारे घर हमें एक दिन भूखा रह जाएंगे, भूखा सो का सिरा करेगा, दो घंटा चार घंटा एक दीन दू दीन, चार लेकिन माई थे अपने भूखा रह जाले लेकिन ए बेटा आके खिला के सुते ले, उह छी हम भूखा रह जाब लेकिन अपने बाबु के कभी खुखा ना सुताई, वकर एक खर्टन दुनिया में भीख मांग पड़ जाएं मांग लें लेकिन अपने पती से कब्बो एक रुपईया ना मंगा अपका हैं से वात कल हमके कब्बो दीब है न कहीं ने एक रुपईया तब हम उनकरे साथे काम ना करतका हैं हमारे फूनों हक ना होला उनसे पैसा मंग लें कि हम अपने चैनल पे काम करीं चाह दूलार देंगे तो हम किसी के बल पे नहीं कूद पाएंगे तो जो भी होगा आप लोग कमेंट करें